नमस्कार दोस्तों, आरपीएससी की ओर से एक बड़ी खबर आ रही है। जस्ट अभी हाल ही में आज ही का ये नोटिफिकेशन है कि आरपीएससी ने प्रेस नोट जारी किया है। आयोग द्वारा वरिष्ठ अध्यापक जो परीक्षा आयोजित की गई थी, इसमें ग्रुप ए का पेपर 21 दिसंबर को था और ग्रुप बी का पेपर जीके वाला 22 दिसंबर को था, तो ये परीक्षा रद्द कर दी है। मित्रों, इस संबंध में अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उक्त परीक्षा के संबंध में प्रकरण संख्या दो सौ सत्ताईस दो हज़ार बाईस जो चल रहा है, आज भी आपने न्यूज़पेपर में देखा होगा, विस्तार से बताया हुआ है पूरा, जो कैसे कैसे साठ दिन पहले पेपर ले गया, कैसे वो इतनी बड़ी दुर्घटनाएँ हुई। तो एस ओ से प्राप्त रिपोर्ट पर आयोग के विचार विमर्श उपरांत सामान्य ज्ञान ग्रुप ए और सामान्य ज्ञान ग्रुप बी यानी जो जीके वाला पेपर है वो परीक्षा निरस्त की जाती है, वो रद्द कर दी है। बाकी की की आ चुकी है, आपको पता होगा, सभी की की जारी कर दी है, इनकी की भी जारी नहीं हुई थी। और उक्त जो परीक्षा है वो दिनांक 30 जुलाई, 30 जुलाई का मतलब हो गया चालीस, बयालीस, तैंतालीस दिन आपके पास है। समय बहुत कम दिया है, मगर इतना ही इन्होंने दिया है, तारीख इन्होंने तय कर दी है। तो अब जैसे ग्रुप ए का होगा 30 को सुबह और ग्रुप बी का होगा शाम को, फिर भी जो समय है यानी विस्तृत कार्यक्रम सेथा समय घोषित कर दिया जाएगा। तो अब हम देखते हैं कि इनमें कौन से आ रहे थे, तो ये आपको दिखा देते हैं कि किस ग्रुप में कौन सा सब्जेक्ट आ रहा है। ये वो नोटिफिकेशन है जो 11 तारीख को आरपीएससी ने जारी किया था नवंबर में, जिसमें 21 दिसंबर से 27 दिसंबर का था। ग्रुप ए में सामाजिक विज्ञान है, तो सामाजिक का पेपर रद्द नहीं हुआ है दोस्तों, केवल जीके का हुआ है। केवल जीके का आपका सामाजिक के साथ जो था वो दोबारा होगा। और हिंदी, इंग्लिश और उर्दू वाले जो अभ्यर्थी है जिन्होंने ये दिया, उनको भी ये जीके का पेपर दोबारा देना होगा। बाकी ग्रुप सी का यहाँ पे अभी कोई फ़िलहाल न्यूज़ नहीं है। अब आरपीएससी ने अब आगे डाले नहीं डाले, क्या हो सब्जेक्ट को लेके क्या हो, वो तो देखो अब विभाग है, टीम है, वो सब तय करेंगे। परंतु उन्होंने फ़िलहाल जो तय किया है वो ग्रुप ए और बी का किया है। अगर सी का होता तो मेरे विचार से अब तक साथ ही वो करते, तो वो आगे की चीज़ें रहेगी। तो ग्रुप ए और ग्रुप बी मुझे नहीं लग रहा कि अब सी का होगा क्या, क्योंकि होता तो अभी तक ही हो जाता। और वो बस बस भी पकड़ी गई थी, वो शायद उसी में उसी समय इसी को लेकर था वो घटनाक्रम। तो देखो बात यहाँ पे फ़िलहाल है कि ग्रुप ए और ग्रुप बी का पेपर होगा तो आपके पास में 40 दिन है और मिनिमम परसेंटेज वाला भी है इसमें 35 और 40, इसलिए आप अब गंभीरता से लें, क्योंकि तारीख बदलेगी आगे जाएगी क्या, इन सवालों में कोई जो है नहीं रखा इनका सेंस। और आप जो है वापस तैयारी में जुट जाइए। 40 दिन जिन्होंने ये इससे आप जुड़े हुए हैं, तो 40 दिन को आप अच्छे से यूज करके और जो है तैयारी करें। इसमें देखो विस्तार से हम लोग यूट्यूब के ऊपर यस गुरु एप्लीकेशन पर इन 40 दिनों में आपकी किस प्रकार से तैयारी को और बेहतर करने में मदद कर सकते हैं, उसको लेकर कल इसी चैनल पर एक विस्तार से वीडियो बताया जाएगा। करंट अफेयर दोस्तों पेपर नया बनेगा, ये तो क्लियर है। अब तारीख आई है तो आगामी 15-20 दिन में पेपर बन जाएगा और अगले 20 दिन बाद परीक्षा है। तो इसमें करंट अफेयर हो सकता है कि जो पिछले छः महीने गुजरे हैं, जिसमें विशेषकर बजट है 2023 का, आर्थिक समीक्षा का कुछ टॉपिक हो सकता है, कुछ और जो यानी पिछले छः महीने का करंट अफेयर भी मायने रखेगा। तो इसको लेकर और अन्य चीज़ों को लेकर विस्तार से तैयारी का जो जानकारी है, शेड्यूल है या कोई टेस्ट पेपर संबंधी कुछ बातें हैं, वो कल इसी चैनल पर आपको विस्तार से बताएंगे। तो देखो, एक तरफ जो घटना हुई वो बहुत निराशाजनक थी, झकझोर देने वाली थी, परंतु अब पेपर निरस्त हुआ है तो निश्चित रूप से जो पेपर आउट था और साठ दिन पहले ही घर पे आ गया था, तो वो तो फिर आपको पता ही है कि एक घंटे में आज के टाइम में पूरे वर्ल्ड में फैलाया जा सकता है चीज़ों को, तो, तो फिर आपको पता ही है कि साठ दिन में तो क्या-क्या नहीं हो सकता। तो जहाँ कुछ भी हो, उम्मीद यही है कि जो दोषी थे उनके खिलाफ कठोर से कठोर कार्रवाई हो और मेहनत कश अभ्यर्थियों को न्याय मिले और दोषियों को सज़ा मिले, और भविष्य में सरकार ऐसा कुछ करें कि भविष्य में इस प्रकार की घटना का दोहरान ना हो, तभी जो है अभ्यर्थियों के जो घाव है उनके ऊपर कुछ मरहम लगाई जा सकती है। नहीं तो क्या है दोस्तों, जब इस न्यूज़ को पढ़ते हैं ना ऐसे, तो वाकई एकदम झकझोर के रख देती है कि कितना जो है अभ्यर्थी एक एक दिन करके, एक एक घंटा करके, कैसे मैनेज करके तैयारी करते हैं और यहाँ पे इस प्रकार की घटनाएं हो जाती है। परंतु अब अगर सुधार हो जाए तो भी अच्छा है, ताकि भविष्य में जो है किसी के साथ अन्याय नहीं हो। धन्यवाद।